Hello guys and welcome back to your own channel Deepak Yadav Science Academy. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 23rd of November 2020. तो आज है तारीख 23 नवंबर 2020 और है मंडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आपको ये न्यूज़पेपर डाउनलोड करना है फ्री ऑफ कॉस्ट तो आपको कहाँ जाना है, ये ऐसे करके डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav I A S academy. आप लोगों को ये चैनल मिल जाएगा। नहीं मिलता है चैनल कोई बात नहीं, इस चैनल का लिंक मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक को क्लिक करो और जाकर इसको ज्वाइन कर लो। यहाँ पे आपको डेली बेसिस पे The Hindu newspaper की पीडीएफ भी मिलती है, साथ ही साथ जो न्यूज़पेपर में हमारे Current Affairs आते हैं जो इंपॉर्टेंट होते हैं उनका बैकग्राउंड पोर्शन भी आपको प्रोवाइड कराया जाता है। फॉर एग्जाम्पल आज हमारे न्यूज़पेपर में एफ ए टी एफ का जिक्र करा गया है, तो लेकिन अगर आपको पता ही नहीं होगा ये एफ ए टी एफ क्या है तो आपको news समझ में नहीं आएगी। तो फिर यहाँ पर इसका एक बैकग्राउंड पोर्शन आपको प्रोवाइड कर दिया गया है। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, आपको कुछ नहीं करना, अपना एक छोटा सा सपोर्ट दिखाना है बाय सब्सक्राइबिंग दिस चैनल, जैसा आप अभी तक दिखाते हुए आए हो। और हम लोग बहुत करीब हैं टेन के सब्सक्राइबर्स के, तो आई होप आज यहाँ पे हमारे कंप्लीट हो जाएंगे टेन के सब्सक्राइबर्स। तो फिर गाइस सपोर्ट दिखाना है आपको जैसा आप लोग अभी दिखा रहे हो। तो हम लोग जैसे कुछ क्वेश्चंस को लेते हैं डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले, उसी तरीके के कुछ क्वेश्चंस को लेंगे। सबसे पहले मैप बेस्ड क्वेश्चन लेंगे, ठीक है। तो आज का जो हमारा मैप बेस्ड क्वेश्चन है, तो आपका जो मैप में आपको जाकर देखना है वो किसे देखना है, बोलीविया को, ठीक है। बोलीविया को जाकर ज़रूर देखना मैप में, बोलीविया एक इम्पॉर्टेंट कंट्री बन चुका है हमारे लिए, तो इसको देखना और साथ ही साथ जो इसके नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उनका नाम नीचे comment सेक्शन में डाल देना, जिससे मुझे पता चल जाएगा हाँ आपने जाकर बोलीविया को न्यूज़पेपर में सॉरी उस मैप में जाकर देखा है। ओके, नाउ डिस्कशन स्टार्ट करते हैं और आप आते हैं हम लोग पेज नंबर वन के ऊपर। यहाँ पे एक छोटा सा आर्टिकल ये दिखेगा आप लोगों को। देखो, टनल का इस्तेमाल करा जा रहा था किसके द्वारा, जैश मिलिटेंट्स के, जो जैश के यहाँ पर आप कहते हैं जैश ग्रुप के जो टेररिस्ट थे उनके द्वारा यहाँ पे टनल का इस्तेमाल करा जा रहा था, जो कि जम्मू कश्मीर में देखी गई है। ओके, अभी आपको रिसेंटली देखने को मिला होगा, मैंने news भी कवर करी थी कि जो जैश के मिलिटेंट्स हैं उन्होंने अटैक करा था जम्मू और कश्मीर में, लेकिन जो हमारे सोल्जर्स हैं, हमारे जवान हैं, उन्होंने वापस उठा के फेंक दिया उन्हें उनकी अपनी जगह पर। तो ये मैंने आपको news कवर करी थी, उसी के रिगार्डिंग आर्टिकल दिखा हमें यहाँ पर। और कि देखो ये सारी चीज़ें देखने के बाद वहाँ पे एक टनल दिखी है और टनल वो कितनी बड़ी है, 150 मीटर की लंबी टनल है वो। और यहाँ पर बेसिकली बोला यह जा रहा है कि ये जम्मू और कश्मीर से स्टार्ट हो रही है टनल और जाकर ये पाकिस्तान की साइड खुल रही है, यानी कि मे बी शायद यही है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड एरिया में, पीओके में यहाँ पे ये टनल ओपन हो रही है। तो इस टनल को देखा गया है, उसी के बारे में ये आर्टिकल है। ओके, तो याद रख सकते हो आप लोग। नाउ आगे बढ़ते हैं हम लोग, उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल है अपना, अगर हम लोग पेज नंबर टू पे आएँ तो ये सिटी पेज है। सबसे ज़्यादा यहाँ पे आप कह सकते हो जो ये न्यूज़पेपर है दिल्ली एडिशन है, तो दिल्ली की काफ़ी सारी न्यूज़ यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेंगी, क्योंकि दिल्ली में काफ़ी ज़्यादा बुरी हालत है, एक तो पोल्यूशन को लेकर, दूसरी चीज़ के कोविड केसेस को लेकर, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। वही एज यूजुअल जैसे हम लोग डिस्कस करते हुए आते हैं, कोई इतनी खास इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं है, ये सब नॉर्मल सी बातें हैं जो कि हम लोग ऑलरेडी डिस्कस करते रहते हैं। ओके, कि दिल्ली में पॉल्यूशन ज़्यादा चल रहा है, आप लोगों को सभी लोगों को पता है। साथ ही साथ कोविड के केसेस जो हैं बड़ी तेज़ी से बढ़ते हुए आ रहे हैं, ये सब हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ रखा है और ऑलरेडी जान रखा है। इन न्यूज़ को एडिटोरियल को आके हम लोग वापस जब आएंगे तब डिस्कस करेंगे। पहले हम लोग प्रीलिम्स रिलेटेड सारी न्यूज़ कवर कर रहे हैं। यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलेगा पेज नंबर एट पर बिल्कुल सेम आर्टिकल है। टनल जो इस्तेमाल करी जा रही थी जैश मिलिटेंट्स के द्वारा वो देखी गई है जम्मू और कश्मीर में। यहाँ पर इस आर्टिकल को हमने ऑलरेडी कवर कर लिया, पेज नंबर वन के ऊपर ये आर्टिकल आया था। ओके ना उसके बाद यहाँ पर देखोगे एक छोटा सा यहाँ पे वर्ड इस्तेमाल हो रहा है ईडी का। एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने ओपन कर लिया है प्रिलिमिनरी इंक्वायरी। कहाँ पे कुछ घोटाला देखने को मिला उसके लिए यहाँ पर केस में ईडी इन्वॉल्व है। अब यहाँ पे जो ये ईडी है ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ईडी का मतलब है एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट। अब ये एक एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट बॉडी है जो कि क्राइम्स को देखती है, इकोनॉमिक क्राइम्स को, ठीक है। जो भी मनी रिलेटेड क्राइम्स होते हैं, फ्रॉड्स होते हैं, उन सबको टैकल आउट करती है हमारी कौन सी body, ED, economic sorry enforcement directorate. Okay ना उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं और काफ़ी सारे आर्टिकल्स हैं जो कि आप लोग स्किप कर सकते हो, क्योंकि हमें सिर्फ और सिर्फ अपने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आर्टिकल्स को कवर करना है। लाइक यहाँ पर ये आ गया। अब यहाँ पे इस आर्टिकल में आप लोगों को देखने को मिलेगा जो हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी हैं उन्होंने बोला integrated fight against climate change. अभी आपको पता है जी ट्वेंटी की रिसेंटली मीटिंग हुई है, जी ट्वेंटी की समिट हुआ है, तो जो उसमें हमारे पीएम साहब ने इस, ये बातें बोली कि भाई जो पूरी दुनिया है उसको एक इंटीग्रेटेड अप्रोच चाहिए टुवर्ड्स दी क्लाइमेट चेंज। यहाँ पे जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसके अगेंस्ट यहाँ पर हम लोग को स्टेप उठाना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग यहाँ पर इतना ज़्यादा पोल्यूशन हो जाता है, बहुत ज़्यादा पोल्यूशन देखने को मिलता है, ठीक है। हाँ, एनवायरनमेंट के साथ हम लोग अच्छा बिहेव नहीं कर रहे हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे इतना ज़्यादा क्लाइमेट चेंज देखने को मिल रहा है। और क्लाइमेट चेंज की वजह से ढेरों प्रॉब्लम्स निकल कर आ रही हैं, यानी कहीं ना कहीं हम लोगों का हाथ है क्लाइमेट चेंज करने में, और ये क्लाइमेट चेंज होने की वजह से ढेरों प्रॉब्लम्स निकल के आ रही हैं, वापस वो हमें इफेक्ट कर रही हैं। तो आप समझ सकते हो ये साइकिल चल रही है। ओके, तो सबसे बड़ा यहाँ पर आप कह सकते हो स्टेप उठाना है वो हमें क्लाइमेट चेंज को टैकल आउट करना है, और वो कैसे होगा, जो हम लोग काफ़ी सारा पॉल्यूशंस हैं उन सबको कंट्रोल करना पड़ेगा हम लोग को। देखोगे आप लोग हमें लो कार्बन एमिशन करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि आज के टाइम पर अगर हम देखें तो बहुत सारी कंट्रीज़ हैं जो कि कार्बन एमिशन कर रही हैं, ठीक है। आप चाइना टॉप पर मानोगे, चाइना बिल्कुल टॉप पर है, ठीक है, जो कि कार्बन एमिट करता है, यूएसए भी कार्बन एमिट कर रहा है, इंडिया तो करता ही करता है, ठीक है। ये सब अगर मिलकर कार्बन एमिशन को कम करेंगे, जैसा हमारे पीएम साहब ने बोला इवेंट में, कि भाई इंडिया तो अडॉप्ट करने वाला है, इंडिया लो कार्बन एमिशन करेगा, क्लाइमेट रेजिलिएंट डेवलपमेंट प्रैक्टिसेस लेकर आएगा, यानी कि इंडिया पूरी तरह से स्टेप उठाने वाला है क्लाइमेट चेंज के ऊपर में। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को पता होगा हमने रिसेंटली काफ़ी सारे आर्टिकल्स कवर करे हैं, जैसे कि चाइना चाइना भी बोला है 2050 तक हम लोग अपना जो कार्बन एमिशन है उसको ज़ीरो कर देंगे। बाकी सारी कंट्रीज़ भी ऐसा यहाँ पर बोल रही हैं, ठीक है। तो उसी के बारे में आर्टिकल था, जी ट्वेंटी की समिट हुई है और उसमें फोकस करा गया है क्लाइमेट चेंज को, याद रखना क्लाइमेट चेंज क्या है और क्लाइमेट चेंज की वजह से कैसी प्रॉब्लम्स हैं। और यहाँ पर ठीक है, तो ये हो गया अपना आर्टिकल। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर छोटा सा आर्टिकल एक और नज़र आएगा आप लोगों को, ये वाला देखो 132 कंट्रीज़ ने अटेंड करा है, एक ग्लोबल मीटिंग हुई है क्रिमिनल फाइनेंसेस के ऊपर। हुआ क्या है बेसिकली, जो क्रिप्टो करेंसी होती है, बहुत लोगों को क्रिप्टो करेंसी के बारे में नहीं मालूम होगा, ये एक ऑनलाइन करेंसी होती है, ठीक है, सिंपल सा याद रखो, ये एक ऑनलाइन करेंसी होती है, ठीक है। तो ये क्रिप्टो करेंसी रिलेटेड काफ़ी सारे क्राइम्स देखने को मिलते हैं, तो उसी के रिगार्डिंग बोला गया, उसी के ऊपर मीटिंग हुई है कि इन क्राइम्स को हम लोग कैसे रोक सकते हैं, उसी के ऊपर ये मीटिंग कंडक्ट कराई गई है और उसमें 132 कंट्रीज़ थी, ठीक है। और ये जो एक सौ बत्तीस कंट्री ने अटेंड करा है, ये फोर्थ ग्लोबल कॉन्फ्रेंस, ये फोर्थ ग्लोबल कॉन्फ्रेंस था, ठीक है, criminal finances and crypto currencies को लेकर। तो ये कैसे कैसे क्राइम होते हैं क्रिप्टो करेंसीज को लेकर, यहाँ पे ये आर्टिकल के लास्ट में देखा गया है, लास्ट में समझाया गया है, ये आपको देखने को मिलेगा। जो कॉन्फ्रेंसेस का, ये इस कॉन्फ्रेंस जो हो रही है, इस कॉन्फ्रेंस का एजेंडा ये था कि भाई ये लोग देख सकें जो क्रिप्टो करेंसी है, ऑनलाइन करेंसी है, उससे कितने सारे क्राइम्स देखने को मिल रहे हैं, कितने सारे ऑफेंसेस देखने को मिल रहे हैं, और वो कैसे कैसे हैं, exploring criminal flows, operation dark market, ठीक है, सबसे बड़ा, उसके बाद रैंसमवेयर, सेक्सटॉर्शन, और उसके बाद मनी लॉन्ड्रिंग बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, ओके, ड्रग का transfer of drug proceeds, drugs वगैरह का ट्रांसफ़र होता है, वो सब यहाँ पर इस्तेमाल करके, क्रिप्टो करेंसी का इस्तेमाल करके ये सारे जो क्राइम्स वगैरह देखने को मिलते हैं, तो इनका कैसे सॉल्यूशन निकाल सकते हैं, इनको कैसे हम लोग टैकल आउट कर सकते हैं, उसके ऊपर अभी यहाँ पर मीटिंग हुई है, ठीक है। उसमें कितनी कंट्रीज थी, 132 कंट्रीज थी, ओके। तो उसी के बारे में यहाँ पर ये आर्टिकल दिया हुआ है, ओके। नाउ आगे बढ़ते हैं और देखें हमारे लिए क्या है। नाउ पेज नंबर टेन पे आप लोगों को एक आर्टिकल नजर आएगा। पेज नंबर टेन पे आ, ये आर्टिकल है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के बारे में। Serum of institute of India यहाँ पर स्टॉकिंग कर रहा है इमरजेंसी डोजेस। तो अब यहाँ पर आर्टिकल बेसिकली है क्या, देखो सब लोग कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के पीछे भागे पड़े हैं, वैक्सीन बन जाए, वैक्सीन बन जाए, वैक्सीन बन जाए। काफ़ी सारी वैक्सीन जो है डेवलप हो चुकी हैं, फेज थ्री ट्रायल जो पूरा कर चुकी हैं, प्रोडक्शन में है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आप लोगों को इंडिया में देखने को मिलेगा, इंडिया में जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है, जो यहाँ पे इंडिया में एक वैक्सीन है वो फेज थ्री ट्रायल के अंदर में चल रही है। और यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है वो काफ़ी सारे डोजेस को प्रोड्यूस कर लेगा, काफ़ी सारे डोजेस को यहाँ पे आप कह सकते हो स्टॉक कर लेगा जनवरी तक।
ठीक है, 80 टू 100 मिलियन स्टॉक्स जो हैं यहाँ पे ये जनवरी तक सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो है ये बना लेगा। ठीक है, तो उसी के ऊपर यहाँ पर बात करी जा रही है कि भाई जब इतने सारे हम वैक्सीन्स बना लेंगे तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम भी देखने को मिल रही है। एक प्रॉब्लम क्या है, देखो काफ़ी सारी ऐसा होता है कि बहुत सारी कंट्रीज़, बहुत सारी रिच कंट्रीज़, ठीक है, डेवलप्ड कंट्रीज़, वो क्या करती हैं, उन्होंने एडवांस पैसा दे रखा है कंपनीज़ को, जो भी वैक्सीन मेकर कंपनीज़ हैं उन सबको काफ़ी सारा एडवांस मनी पकड़ा दिया, ठीक है, उन कंपनीज़ ने भी एडवांस मनी ले लिया। और तो बेसिकली बात ये हो रही है कि जब काफ़ी सारी वैक्सीन्स बन जाएंगी तो फिर क्या करा जाएगा, पहले उन लोगों को दिया जाएगा जिन्होंने अपना ऑर्डर ऑलरेडी एडवांस में दे रखा है, उसके बाद ही अपनी अपने लोगों को मिल पाएगा। तो यहाँ पर एक प्रॉब्लम ये देखने को मिल सकती है। ठीक है, तो इसी के बारे में बात हो रही है, इसी के बारे में जिक्र हुआ है कि भाई एक प्रॉब्लम तो आपको ये देखने को मिल सकती है। ओके, नाउ जो ये वैक्सीन है इसी के ऊपर एक आर्टिकल अपना एडिटोरियल पे आया है कि इफेक्टिव वैक्सीन कौन सी होती है, कैसे हम लोग वैक्सीन को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं इंडिया के अंदर, किस तरीके से हम लोग टैकल आउट करेंगे वैक्सीन की प्रॉब्लम्स को लेकर। तो ये पूरा का पूरा एक कंप्लीट एडिटोरियल आया है, एक लार्ज एडिटोरियल, तो उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। वो पेज नंबर सिक्स पर है, उस पर हम लोग लास्ट में चलेंगे। ओके, हालांकि अभी यहाँ पर इतनी कोई इंपॉर्टेंट बात नहीं है, वही है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के बारे में, ठीक है, जो कि पुणे बेस्ड हमारा इंस्टीट्यूट है, उसने बोला कि भाई जनवरी तक हम लोग 80 से 100 मिलियन तक वैक्सीन के डोजेस को प्रोड्यूस करके रख लेंगे। ओके ना उसके बाद यहाँ पर आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखें क्या है हमारे लिए इंपॉर्टेंट। तो एक और इम्पॉर्टेंट आर्टिकल आ चुका है यहाँ पर, ये देखोगे आप लोग, India Thailand Singapore naval exercise जो है वो कंक्लूड हो रही है, यानी कि एंड हो रही है। तो एंड हो चुकी है। सेकंड एडिशन था किसका? सेकंड एडिशन था India Thailand Singapore trilateral naval exercise का। तो कैसे याद रखना है आपको, S I T S I T M E X, SITMEX, SAT max मत समझ लेना सूर्यवंशम वाला, सिट मैक्स, ठीक है, सिट मैक्स यानी कि Singapore India Thailand military exercise. Okay, तो यहाँ पर इन तीनों के बीच में ये ट्राइलेटरल एक्सरसाइज हुआ है। ओके, अंडमान सी में ये कंडक्ट कराया गया था और संडे को इसका एंड हो चुका है। नाउ अब यहाँ पर दूसरी चीज़ क्या है, एक सत्ताईसवां एडिशन होने वाला है India Singapore bilateral maritime exercise का, जिसको हम लोग कहते हैं सिम्बैक्स ट्वेंटी, सिम्बैक्स ट्वेंटी। ओके, वो क्या था, सिटमैक्स। सिटमैक्स क्यों? क्योंकि इसमें थाईलैंड था और ये ट्राइलेटरल एक्सरसाइज थी जो कि अभी एंड हुई है। लेकिन अभी हम लोग नई एक्सरसाइज कंडक्ट करने वाले हैं तेईस नवंबर से पच्चीस नवंबर तक। वो एक्सरसाइज कौन सी है, सिम्बैक्स। ठीक है, सिम्बैक्स यानी कि Singapore India maritime bilateral, bilateral यानी दो कंट्री के बीच में, तो इन दोनों के बीच में यहाँ पे ये एक्सरसाइज होगी। ओके, तो यहाँ पर आप लोगों को ये याद रखना है, एक एक्सरसाइज कंडक्ट हो चुकी है, कंक्लूड हो चुकी है, दूसरी एक्सरसाइज होने वाली है। अब यहाँ पर क्या होगा, इन ये सब जब एक्सरसाइज कंडक्ट होंगी इनसे होगा क्या बेसिकली, देखो रिलेशंस अच्छे होते हैं, जब साथ में मिलकर कंट्रीज़ आती हैं किसी भी चीज़ को लेकर, किसी भी आप कह सकते हो मीटिंग को लेकर कहीं ना कहीं आती हैं, तो कहीं ना कहीं उनके रिलेशंस में बहुत ज़्यादा बदलाव देखने को मिलते हैं। तो इसी तरह पर, इसी तरह से हम लोगों को इंडिया सिंगापुर के रिलेशंस के अंदर काफ़ी सारे आप कह सकते हो बदलाव देखने को मिल रहे हैं। ओके, काफ़ी सारे हम लोग रिलेशनशिप्स इंप्रूव हो रहे हैं, ठीक है। तो उसी के बारे में यहाँ पर बोला गया है ना। उसके बाद आगे बढ़ें और यहाँ पर एक और आर्टिकल ये नज़र आएगा, ये भी एक अच्छा आर्टिकल है एयर पोल्यूशन के बारे में। हालांकि ये ऐसा आर्टिकल हम लोग काफ़ी बार कवर कर चुके हैं, फिर भी मैं आपको एक आइडिया देता हूँ क्या है ये। एयर पोल्यूशन जो है, ठीक है, वायु प्रदूषण, तो उसके वो लिंक करता है अपनी हेल्थ स्केयर्स फॉर चिल्ड्रन, यानी जो बच्चे हैं, बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा ख़राब है वो एयर पोल्यूशन। ऑब्वियस सी बात है, बच्चों के लिए क्या, जो बूढ़े होते हैं उनके लिए भी बहुत ज़्यादा ख़राब है। देखो इसके अंदर काफ़ी सारे केमिकल सब्सटेंसेस आज के टाइम पर घूम रहे हैं। पर्टिकुलेट मैटर आपने सुना होगा, P M ten, P M two point five, यानी कि जो पर्टिकुलेट मैटर होते हैं, छोटे छोटे जो कंकड़ होते हैं उस हवा के अंदर में, वो आपकी बॉडी के अंदर चले जाते हैं। आप जब ब्रीथ करोगे, इनहेल करोगे हवा को, ठीक है, जो एयर होगी उसे आप जब अंदर लोगे, इनहेल करोगे, सांस लोगे अंदर, तो वो सारे जो पार्टिकल्स हैं, ठीक है, और भी सारे केमिकल सब्सटेंसेस हैं, S O two, N O two, वो सब आपकी बॉडी के अंदर जाएगा और बॉडी के अंदर जाकर आपके ऑर्गन्स को डैमेज कर देगा। ओके, एक तरीके से आपकी बॉडी को डैमेज करना शुरू कर देगा, तो काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं। ओके, तो यहाँ पे खतरा सबसे ज़्यादा बच्चों के लिए बताया गया, क्योंकि यहाँ पे बच्चे इतना अच्छा यहाँ पे आप कह सकते हो उनका रिस्पॉन्स नहीं रहने वाला उस आ, कह सकते हो एयर पोल्यूशन को लेकर। ओके, उसके बाद बच्चे बाहर खेलते खेलते भी रहते हैं, तो उन्हें जो है एक प्रॉब्लम यहाँ पे फेस करने को मिल सकती है। ओके, तो कुल मिला के यहाँ पे बच्चों के लिए काफ़ी ज़्यादा खतरनाक हो सकती है ये आ, हवा। और आज के टाइम पे अगर हम देखें तो दिल्ली में बहुत बुरी हालत है, बहुत ज़्यादा बुरी हालत है, बहुत पुअर कंडीशन में है एयर क्वालिटी इंडेक्स, बहुत ज़्यादा यहाँ पर पोल्यूशन है वहाँ पे दिल्ली के अंदर में। तो उसी को लेकर यहाँ पे बोला गया क्या क्या आपके इफेक्ट पड़ सकते हैं। आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम डैमेज हो सकता है, ओके, रेस्पिरेटरी इलनेस हो सकती है, तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं एयर पोल्यूशन से। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं हम लोग, उसके बाद देखें क्या है अपने लिए इंपॉर्टेंट। उसके बाद इसके बराबर में एक और आर्टिकल दे रखा है, इंडिया जो है वो लॉन्च करने वाला है डीप सी मिशन, ठीक है। इंडिया सून जल्दी ही लॉन्च करेगा एक एम्बिशियस डीप ओशियन मिशन, ठीक है। तो यहाँ पर देखें जाएगा क्या क्या होगा यहाँ पर। अभी फ़िलहाल अभी मिशन लॉन्च नहीं करा गया है, जब करा जाएगा तो उसके बाद हम डिस्कस करेंगे। ऑब्वियस सी बात है, जब इतना बड़ा आर्टिकल आएगा ओशन मिशन इंडिया लॉन्च करने का, तो एक अच्छा ही आर्टिकल आएगा, तो उसको हम लोग कवर करेंगे बाद में। अभी फ़िलहाल यहाँ पर एक कुछ भी आर्टिकल नहीं है, ठीक है, आपको सिर्फ एक जानकारी दे दी है एडवांस में। ओके, नाउ यहाँ पर एडवर्टीजमेंट्स हैं जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद दुनियादारी में देखें तो एज़ यूजुअल जो कि हमारे वही सारी news चल रही हैं जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। ओके, तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा काफ़ी सारे आर्टिकल्स हैं जो कि आप लोग इसके पढ़ सकते हो ईजिली। यहाँ पे वर्ल्ड पेज पे आपके लिए कोई इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, वही देखने को मिलेगा इथियोपिया को, इथियोपिया पे में जो कि बवाल चल रहा है, ठीक है, जो मैंने आपको डिस्कस कर लिया, मैंने आपको डिटेल में बता रखा है इथियोपिया के बारे में। इथियोपिया ने कह सकता हूँ टिग्रे को यहाँ पर वार्निंग वगैरह दी है, तो उसी के उसी के ऊपर आर्टिकल यहाँ पर बोला गया है। तो नाउ उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आप लोग को नीचे भी नज़र आएगा। यहाँ पे जापानीज़ ने ग्रांट किया strength and Maldives coast guard, ठीक है। जापानीज़ यहाँ पर दे रहे हैं जो मालदीव्स को कोस्ट गार्ड को दे दिया जा रहा है जापानीज़ के द्वारा। तो नाउ यहाँ पर आप लोगों को ये देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आप इस आर्टिकल में अपने इंडिया को रिलेट कर सकते हो। कैसे? इंडिया और मालदीव्स को आजकल देखोगे आप लोग तो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था रिसेंटली। इंडिया मालदीव्स के रिलेशंस भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं और बहुत अच्छे इंप्रूव हो रहे हैं। अगर हम इंडिया जापान के बारे में बात करें तो इंडिया इंडिया के relations Japan as well as Maldives दोनों से ही काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिलेशंस हैं और आने वाले टाइम में हम बहुत कुछ देख सकते हैं दोनों के बीच में। ओके, काफ़ी सारी चीज़ें अगर हम देखें तो फिर मालदीव्स जो है पूरी तरह से सपोर्ट करता है इंडिया को भी। अगर हम देखें तो मालदीव्स ने भी रिसेंटली किसी चीज़ में बोला था कि वो चाइना से ज़्यादा प्रेफर करेगा इंडिया के साथ आना। ओके, तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कि इंपॉर्टेंट हैं, ये आप लोग जान सकते हो, ठीक है ना। उसके बाद हम लोग आगे आते हैं। यहाँ पर ये अब आगे कुछ है नहीं, स्पोर्ट्स सेक्शन आएगा। और गाइज मैं आप लोगों को बता दूं, स्पोर्ट्स सेक्शन अपने जो यूपीएससी वाले हैं एस्पिरेंट्स उनके लिए इंपॉर्टेंट नहीं होता है। स्पोर्ट्स सेक्शन वो ईजिली स्किप कर सकते हैं क्योंकि स्पोर्ट्स सेक्शन से क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते हैं। नाउ चलते हैं अपने लोग वापस एडिटोरियल के ऊपर और एडिटोरियल पर देखेंगे अपने लिए कौन कौन से आर्टिकल्स हैं। बेसिकली जो तीन आर्टिकल हैं डिस्कस करने हैं, ये बकवास आर्टिकल हैं, इन्हें आप लोग जो है स्किप कर सकते हो ईजिली। नाउ तीन आर्टिकल हम लोग डिस्कस करेंगे। मैं एक आप लोगों को ओवरव्यू दे देता हूँ कौन कौन से आर्टिकल डिस्कस करेंगे। सबसे पहला आर्टिकल यहाँ पे आप लोगों को ये वाला आर्टिकल नजर आएगा। ये वैक्सीन को लेकर बोला गया है, वैक्सीन की सिचुएशन बताई गई है, ठीक है, कि कौन सी वैक्सीन अभी यहाँ पर फोकस में है, कैसे हम लोग वैक्सीन को टैकल आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या क्या हम लोग स्टेप उठा सकते हैं, तो उसके बारे में ये है, ठीक है। पैसों में कौन कौन खरीद सकता है या फिर पैसों का हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें। दूसरा पीसफुल पॉसिबिलिटीज़ को लेकर है कि भाई देखो जम्मू कश्मीर में अब क्या हो रहा है कि पॉलिटिक्स आप कह सकते हो कि इलेक्शंस करने की बात हो रही है, क्योंकि अभी तक जो है आप कह सकते हो एब्रोगेशन करा हमने आर्टिकल 370 का, उसके बाद से प्रॉब्लम्स आज तक सॉल्व हुई नहीं। तो उसके बाद इलेक्शंस कर लेंगे, पीसफुल इलेक्शन हो जाएगा, तो फिर बहुत ज़्यादा हम लोग आ, क्या कह सकते हैं काफ़ी हद तक प्रॉब्लम्स को टैकल आउट कर पाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आप लोगों को यहाँ पर ये वाला नजर आएगा, प्रेशर एंड पनिशमेंट को लेकर। तो देखो काफ़ी ज़्यादा प्रेशर है चाहे उसके पाकिस्तान के ऊपर, क्योंकि अभी यहाँ पर काफ़ी सारी सिचुएशन है। चलो अभी हम इसको आर्टिकल के अंदर ही डिस्कस करेंगे। ओके, नाउ सबसे पहले हम लोग इस वाले आर्टिकल पे आते हैं, ये वाला सबसे पहला आर्टिकल पीसफुल पॉसिबिलिटीज़ को लेकर। ओके, नाउ यहाँ पर आप लोगों को नज़र आएगा जो जम्मू और कश्मीर में काफ़ी सारे बवाल देखने को मिला जब से हम लोगों ने आर्टिकल 370 को एब्रोगेट करा है। ओके, यूनियन टेरिटरी बना दिया हम लोगों ने। ओके, नाउ अगर हम बात करें, अगर इलेक्शन हो जाते हैं जम्मू और कश्मीर में तो एक काफ़ी अच्छा यहाँ पे रिस्पॉन्स देखने को मिल सकता है, काफ़ी काफ़ी हद तक चीज़ें सुधर सकती हैं। ओके, तो यहाँ पर पूरी तैयारी है इलेक्शन होने की और इलेक्शन होगा भी। तो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा जम्मू और कश्मीर का स्पेशल स्टेटस जो है वो सब चेंज करा गया था, ये सब आप लोगों को पता है। एब्रोगेशन करा गया आर्टिकल थ्री सेवेंटी का 2019 में कितना कितना ज़्यादा प्रोटेस्ट देखने को मिला, बहुत प्रोटेस्ट देखने को मिलेगा। हालांकि आज तक हम लोग न्यूज़पेपर में आर्टिकल देखते हैं उसके, काफ़ी टाइम हो गया तब भी, है ना। ना उसके बाद यहाँ पे देखने को मिलेगा जो पंचायती राज इलेक्शंस हैं ये शेड्यूल कर लिए गए हैं भैया। अब यहाँ पर इलेक्शंस को सारा का सारा शेड्यूल कर लिया गया है। फर्स्ट टाइम यहाँ पर जो है ये सारी चीज़ें हो रही हैं। नाउ अक्टूबर में क्या करा गया, जो यूनियन टेरिटरी एडमिनिस्ट्रेशन है उसने पंचायती राज एक्ट के अंदर अमेंडमेंट कर दिया, इसके अंदर बदलाव करा। और क्या करना है ये लोग डी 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 सी क्या होता है, डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल को इन्होंने प्रोवाइड कर दिया, यानी कि भैया डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल होगी और यहाँ पर दो सौ अस्सी डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के मेंबर्स होंगे और उसके बाद यहाँ पे काफ़ी सारे पंचायत सीट्स भी होंगी, अर्बन बॉडी सीट्स होंगी। तो इस तरीके से जो है यहाँ पर इलेक्शन कंडक्ट होने वाला है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि भाई जो इलेक्शन है वो पीसफुल हो सके, शांति से, शांत और स्वभाव से इलेक्शन पूरा हो सके, क्योंकि अभी आप लोगों ने देखा होगा अटैक करा गया किसके, जैश मिलिटेंट्स के द्वारा जम्मू और कश्मीर में अटैक करा गया इलेक्शन को ही देखते हुए, ठीक है। तो यहाँ पर अगर शांति से इलेक्शन हो जाता है तो काफ़ी बेटर है और काफ़ी हद तक चीज़ें रिजॉल्व हो पाएंगी, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है पीसफुल, हम लोग कह सकते हैं इलेक्शंस को कंडक्ट करा सकें। तो यहाँ पर आप लोग को लास्ट लाइन देखने को, देखने को मिलेगी कि मीनिंगफुल डायलॉग, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इलेक्शंस जो है एक बेस्ट तरीका है, एक बेस्ट रास्ता है, बहुत अच्छा रास्ता है इलेक्शन कि हम लोग ओपन अप कर सकें पीसफुल पॉसिबिलिटीज़ को, यानी कि शांति से हम लोग चीज़ों को टैकल कर पाएंगे जब यहाँ पर अच्छी तरीके से इलेक्शंस कंडक्ट हो जाएंगे। ओके, नाउ उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट आर्टिकल आप लोग को ये वाला नजर आएगा, प्रेशर एंड पनिशमेंट से रिलेटेड आर्टिकल है। यहाँ पर आ, बोला क्या जा रहा है, देखो, वर्ल्ड मस्ट फोर्स पाकिस्तान, पूरे दुनिया को पाकिस्तान को फोर्स करना चाहिए कि भाई वो स्टेप्स ले, कुछ मतलब कुछ टेंजिबल स्टेप्स ले, जो कि टेंजिबल स्टेप्स ले, यानी कि जो हम लोगों को दिखाई दे भाई कि हाँ यहाँ पर पाकिस्तान कुछ कर रहा है टेररिज्म को लेकर, ठीक है। हालांकि यहाँ पे हमेशा जो पाकिस्तान है वो टेररिज्म को सपोर्ट करता हुआ नजर आता है, ठीक है। तो यहाँ पर वर्ल्ड को फोर्स करना पड़ेगा पूरी दुनिया को कि भाई पाकिस्तान क्या कर, ये टेररिज्म को, टेररिस्ट को ये अलग फेंक, क्योंकि सबसे ज़्यादा सपोर्ट करने वाला वो है जिसने छत दे रखी है टेररिज्म को, वो पाकिस्तान है। काफ़ी हद तक वहाँ पे ग्रुप्स देखने को मिलेंगे, अलग-अलग जो ग्रुप्स हैं हमारे टेररिज्म के, वो पाकिस्तान में आप लोगों को पाए जाएंगे। ओके, नाउ अब यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, देखो जो हाफिज़ सईद है, हाफिज़ सईद एक यूएन डेजिग्नेटेड टेररिस्ट है, ठीक है, जिसको इंडिया और यूएस ने खूब ब्लेम करा और बोला कि भाई 2008 का जो मुंबई टेरर अटैक हुआ था ताज होटल पे, उसमें एक बहुत बड़ा हाथ था, मास्टरमाइंड है ये। और हालांकि यहाँ पर जो पाकिस्तान है उसने इसे जेल में डाल रखा है, जेल में डाल रखा है 10 साल के लिए, लेकिन उसके ऊपर भी जेल के, जेल में होने के बाद भी कुछ इसके ऊपर कॉन्विक्शंस लग रहे हैं, कुछ अगर यहाँ पे इसके ऊपर केसेस आ रहे हैं, कुछ और इसके ऊपर कॉन्विक्शंस लग रहे हैं, तो यहाँ पर जो लाहौर का कोर्ट है वो मना कर रहा है कि हम इसे एडिशनल पनिशमेंट नहीं देंगे, ऐसा करोगे तो भाई कहीं ना कहीं तो सपोर्ट मिलेगा ही और यहाँ पर टेररिज्म हम लोगों को उठता हुआ नज़र आएगा। काफ़ी सारे जो है कह सकते हो टेररिस्ट ग्रुप्स हैं जो कि इसके अंदर देखने को मिलते हैं। और पाकिस्तान को पाकिस्तान को एफएटीएफ ने बहुत बार बॉन बैन करा है, बहुत बार बोला है एफएटीएफ ने, जो कि ये इंपॉर्टेंट बॉडी है। एफएटीएफ ने आज के टाइम पे पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट के अंदर डाल रखा है, ये आपको पता होना चाहिए। अभी तक यहाँ पर अगर चाइना पाकिस्तान को सपोर्ट नहीं करता, मलेशिया पाकिस्तान को सपोर्ट नहीं करता, तो फिर अभी तक ये ब्लैक लिस्ट के अंदर होता और बुरी हालत हो गई होती पाकिस्तान की। लेकिन जो एफएटीएफ है उसने क्या करा रखा है, यहाँ पे ग्रे लिस्ट में डाल रखा है। क्यों? क्योंकि बीच में काफ़ी सारे सपोर्टर आ जाते हैं ना पाकिस्तान के, इस वजह से। नाउ अगर हम बात करें एफएटीएफ होता क्या है, तो डिटेल में आप लोगों को देखने को मिलेगा टेलीग्राम के ऊपर और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को दे दिया गया है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के बारे में आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो एफएटीएफ जो क्या काम करता है, ये से हम लोग कह सकते हो आप लोग, इसका जो फ्रेंच नेम है ये है, फ्रेंच नेम मैं इसको प्रोनाउंस नहीं करूँगा। ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि 1989 में ढूंढी गई थी, 1899, सॉरी 1989 में फाउंड करी गई थी। ओके, तो यहाँ पर बेसिकली इसका मेन पर्पस, जब स्टार्टिंग में इसको एफएटीएफ को लाया गया था तो इसका मेन पर्पस था कि मनी लॉन्ड्रिंग को कॉम्बैट कर सकें। मनी लॉन्ड्रिंग मीन्स यहाँ पे कि देखो जो ब्लैक मनी होता है, जो गलत तरीके से पैसा कमाया हुआ होता है, वो मार्केट के अंदर आ जाता है, वो वाइट मनी में कन्वर्ट कर देते हैं लोग। तो उसको उसको रोकने के लिए यहाँ पे एफएटीएफ लाया गया था स्टार्टिंग में। लेकिन धीरे धीरे जैसे आगे बात बढ़ी, हम लोगों ने टेररिज्म फाइनेंसिंग को भी इसके अंदर डाल दिया। यानी कि देखो आतंकवाद जो बढ़ता है वो कहीं ना कहीं उसे पैसा मिलता है, तभी वो टेररिज्म आप कह सकते हो ग्रो होता रहता है। तो फिर उस टेररिज्म फाइनेंसिंग को रोकने के लिए हमने उसको भी ऐड कर दिया उसके अंदर बाद में। फिर उसके बाद यहाँ पे एफएटीएफ खूब तगड़ी बॉडी बन चुकी और उसके बाद यहाँ पर आप लोग देखोगे कि एफएटीएफ अपनी लिस्ट मेंटेन करके चलने लगा। ये दो लिस्ट मेंटेन करके चलता है, एक ब्लैक लिस्ट मेंटेन करता है, एक ग्रे लिस्ट मेंटेन करता है। अगर ब्लैक लिस्ट के अंदर कंट्री आ जाती है तो कमर टूट जाएगी उसकी और बुरी हालत कर देता है यहाँ पर, ठीक है। सारी जो फैसिलिटीज़ हैं वो बैन कर दी जाएंगी उस कंट्री के लिए। ग्रे लिस्ट के अंदर मतलब एक वार्निंग दे दी जाती है, ठीक है, कि भाई अगले से आगे से ऐसा नहीं होना चाहिए। ओके, तो यहाँ पर ये कुछ सिचुएशंस हैं। नाउ ये हुआ यहाँ पर हमारे आर्टिकल समाप्त। नाउ उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आप लोग को यहाँ पे इसके बराबर में देखने को मिलेगा, ये वाला, ये वैक्सीन को लेकर आर्टिकल है, आ, ये वाला, sorry, in a vaccine race, जो यहाँ पे ये दौड़ चल रही है वैक्सीन की, लास्ट लैब इंडिया के लिए क्या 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 की की स्टेप्स हो सकते हैं। अगर हम सबसे पहले देखें तो एक आइडियल वैक्सीन के बारे में बताया गया, एक बहुत ही अच्छी वैक्सीन कौन सी हो सकती है। एक आइडियल वैक्सीन वही होगी जिसकी इम्यूनिटी, जो कि इम्यूनिटी जनरेट कर सकते हैं, इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा अच्छी हो, साथ ही साथ जिसका रिजल्ट 90 प्लस 90% प्लस इफेक्ट, इफेक्टिव हो, ठीक है। उसके बाद आप कह सकते हो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा कि जिसका साइड इफेक्ट्स ना हो, ऐसी वैक्सीन हो जिसके साइड इफेक्ट्स ना हो, नो सीरियस साइड इफेक्ट्स हो, ठीक है। या फिर आप कह सकते हो वैक्सीन वो चीपर हो, सस्ती हो, जो कि हर कोई यहाँ पर आप कह सकते हो अवेल कर सके। उसके बाद उसका जो स्टोरेज सिस्टम है, आप कह सकते हो कि जो उसको स्टोर करने के लिए जो रिक्वायरमेंट हो वो ऐसी रिक्वायरमेंट हो जो कि हर कोई स्टोर कर सके, क्योंकि बहुत सारी वैक्सीन्स ऐसी होती हैं जिनमें बहुत ज़्यादा हायर रिक्वायरमेंट स्टोरेज होता है, तो फिर आ, हम बहुत ज़्यादा हाई रिक्वायरमेंट होता है स्टोरेज करने के लिए उसे, तो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिल जाती हैं। नाउ अगर हम बात करें वैक्सीन की, इसमें तो हमने बात कर ली कौन सी एक इफ़ेक्टिव वैक्सीन होगी जिसमें ये सारी क्वालिटीज़ होंगी जो हमने अभी बात करी है। नाउ अगर हम आगे की बात करें, इस आर्टिकल में बोला क्या जा रहा है, काफ़ी सारी वैक्सीन्स हैं आज के टाइम पर कि डेवलप करी जा रही हैं, जो काफ़ी सारी कंट्रीज़ ने ऑलरेडी डेवलप कर लिया, प्रोडक्शन में है। नाउ अगर हम बात करें इंडिया की, तो इंडिया के अंदर वैक्सीन फेज़ थर्ड ट्रायल के अंदर है, तो फेज़ थर्ड ट्रायल से देखेंगे आगे आगे क्या क्या होता है। उसके बाद अगर हम बात करें तो मेन वैक्सीन जो कि आज के टाइम पर सबसे ज़्यादा न्यूज़ में है वो कौन कौन सी हैं, एक तो अपनी मॉडर्ना हो गई, दूसरी फाइज़र वैक्सीन हो गई, और तीसरी जो आप लोगों को इंडिया इंडिया की देखने को मिलेगी वो है अस्ट्राजेनेका। ठीक है, तो अगर हम देखें मॉडर्ना और फाइज़र की, तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ये इफेक्टिव बोला जा रहा है, नाइन्टी परसेंट तक इफेक्टिव हैं। और लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ी सिचुएशन ये है, इन्हें स्टोर करने के लिए, इसे स्टोर करने के लिए माइनस सत्तर डिग्री सेल्सियस चाहिए, इतना ठंडा चाहिए कि हम लोग इस वैक्सीन को स्टोर कर सकें। ओके, तो इंडिया के पास यहाँ पर अगर हम बात करें तो ऐसा current vaccine structure, vaccine infrastructure नहीं है। ठीक है, कि यहाँ पर माइनस सत्तर डिग्री सेल्सियस तक तो अभी इंडिया के पास ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है कि वो इस वैक्सीन को स्टोर कर सके। ओके, नाउ यहाँ पर अगर हम देखें अस्ट्राजेनेका की, तो अस्ट्राजेनेका अभी इंडिया में फेज़ थ्री ट्रायल में चल रहा है, ये भी एक इफेक्टिव वैक्सीन बताई जा रही है। इसमें इससे भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा कि इसका भी रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है। ओके, नाउ अगर हम बात करते हैं अब रैंकिंग बाय रिस्क कैटेगरी, हमने काफ़ी सारी बातें करी कि वैक्सीन कौन सी आइडियल वैक्सीन होती है, कौन कौन सी वैक्सीन अभी न्यूज़ में है, कौन कौन सी डेवलपमेंट में चल रही हैं। उसके बाद आती है रैंकिंग बाय रिस्क कैटेगरी। ठीक है, अब यहाँ पर अगर हम बात करें कि जो वैक्सीन है वो किस तरीके से दी जाए, ठीक है, रिस्क को देखते हुए सबसे पहले आप कह सकते हो हेल्थ केयर वर्कर्स को दी जाए, ठीक है, उसके बाद पुलिस वर्कर्स को दी जाए, और ऐसे लोगों को फिर बाद में यहाँ पर पहले देखा जाए, अब भाई ऑब्वियस सी बात है पहले हेल्दी पीपल्स को दी जाए, हट्टे कट्टे लोगों को दी जाए, उसके बाद देखा जाए यहाँ पर क्या क्या इफेक्ट होता है उस वैक्सीन का। ओके, नाउ यहाँ पर यह भी बोला जाए लास्ट में कि dealing with pay and get, या क्या ऐसा हो सकता है कि वैक्सीन को कोई मतलब कोई चाहे तो पैसा देकर वैक्सीन खरीद सके, तो ऑब्वियसली यहाँ पर कर सकते हो आप लोग ऐसा भी कि क्या होगा कि वैक्सीन जो है वो प्राइवेट एंटिटीज़ को भी दे दी जाएगी, प्राइवेट लोगों को भी दे दी जाएगी, तो वो लोग क्या करेंगे, वो सेल आउट कर सकते हैं। ठीक है, हो सकता है तो ये भी होगा। इससे क्या होगा, थोड़ी भीड़ इधर हो जाएगी, थोड़ी भीड़ इधर हो जाएगी, क्योंकि जब वैक्सीन जैसे ही आएगी सबसे बड़ी प्रॉब्लम होने वाली है कि भाई बहुत बड़ी लंबी लंबी लाइनें लगे करेंगी, बहुत ज़्यादा यहाँ पे क्राउड देखने को मिलेगा, जो कि हमें अवॉइड करना चाहिए ऐसी सिचुएशन में। और काफ़ी सारी सिचुएशन हम लोग को देखने को मिलेगी, काफ़ी हद तक हम लोग आप कह सकते हो जो कोविड नाइन्टीन है उससे कब लड़ पाएंगे, जब कम से कम साठ परसेंट लोगों को वैक्सीन मिल जाएगी तब हम लोगों को देखने को मिलेगा कि भाई कोरोना केसेस है वो बहुत तेज़ी से गिर रहा है नीचे, ठीक है, ख़त्म हो रहा है कोरोना। तो अभी तक यहाँ पे अभी अभी तो हम लोगों को इसके लिए वेट करना पड़ेगा, अभी टाइम लगेगा इन सब चीज़ों में, एकदम से ये चीज़ें नहीं हो पाएंगी सारी, ठीक है। तो गाइज यही पूरा का पूरा इस आर्टिकल के अंदर बोला गया और इसी के साथ हुआ आज का हमारा न्यूज़पेपर एनालिसिस पूरी तरह से समाप्त। I hope आप लोगों को मज़ा आया होगा, मज़ा आया होगा तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से कल। आज के लिए bye bye, have a nice day.